दोस्तों नमस्कार। दोस्तों यदि आप 500 sqft का frame stecher का कार्य करवाने का सोच रहे हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि 500 sqft के frame stecher में कुल कितना खर्चा आएगा, वो भी सटीक कैलकुलेशन के साथ, ठीक है। जिसमें दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि 500 sqft में कुल कितना अपना सेंट यानी कि बॉलरेत लगेगा, कितना एग्रीगेट यानी गिट्टी लगेगा, कितना सीमेंट लगेगा, कितना स्टील यानी कि sariya lagega। साथ साथ दोस्तों 500 sqft के stecher फ्रेम को तैयार करने में अपना लेबर मिस्त्री का कितना खर्चा आएगा उस पर भी डिटेल में हम बात करेंगे। तो दोस्तों 500 sqft का हम frame stecher बना रहे हैं जिसमें अपना कितना वर्क होगा एक बार हम इसको देख लेते हैं, जिससे कि दोस्तों हम अपना जो खर्चा है वो एग्जैक्ट सटीक निकाल सकें, ठीक है। तो दोस्तों आप वीडियो पूरा देखें, बिल्कुल भी आप वीडियो स्किप ना करें, जिससे कि दोस्तों मैं जो अपना कार्य हो रहा है 500 sqft के frame stecher के अंतर्गत उसका एक एक हिसाब में जोड़ूंगा, जिससे कि दोस्तों आपको भी सुविधा में रहेगा जोड़ने में, समझने में, ठीक है, और आप भी इसका आकलन सही से लगा सकेंगे। तो एक बार दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी आप इस वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों। तो देख लेते हैं कि अपना 500 sqft में कुल कितना वर्क हो रहा है, कितना कार्य हो रहा है, जहां अपना मटेरियल लगेगा। तो दोस्तों सर्वप्रथम अगर बात करें कॉलम का, तो 500 sqft का हम मकान बना रहे हैं, frame stecher बना रहे हैं, जिसमें कॉलम की अगर बात करें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, यानी कि दोस्तों जैसा ये 500 sqft का frame stecher अपना बना हुआ है तो इसमें लगभग अपने 9 खड़े कॉलम आ रहे हैं, ठीक है। इसकी लेंथ की अगर बात करें ज़मीन के अंदर से लेके अपने मकान की हाइट तक, हम इसको 18 फीट इसको मान सकते हैं, ठीक है। जैसे कि दोस्तों इस प्रकार से हम समझेंगे 18 फीट को, जैसे अपना ये पिलर है या फिर कॉलम बना हुआ है इस प्रकार से, ठीक है। आ, ये इस प्रकार से अपना बेस बना हुआ है, जिस प्रकार से ये इस प्रकार से बेस बना हुआ है। इसमें दोस्तों 3 से 4 फीट दोस्तों ये जो स्पेस अपना बना है ये अपने खड्डे में रह जाता है, इतना तो गहरा अपना खड्डा हो जाता है, 3 से 4 फीट ये हो जाता है। 3 से 4 फीट दोस्तों इसका जो ये लेंथ बना है इसको हम कुर्सी लेवल में कन्वर्ट कर पाते हैं, यानी कि दोस्तों अपना रोड से इतना ऊंचा अपना मकान हम रखते हैं, ठीक है, अपना पेड़ी लेवल रोड से 3 से 4 फीट। बाकी शेष बचा दोस्तों 10 से 11 फीट का जो एरिया शेष बचा है उसको हम हाइट में कवर कर पाते हैं, क्योंकि अपना जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं, मकान बना रहे हैं, तो उसमें 10 से 11 फीट नॉर्मली हाइट अपना रखते हैं, ठीक है, जो काफ़ी अच्छा भी रहता है। तो इस हिसाब से दोस्तों इसका जो लेंथ हो जाता है अपने कॉलम का 18 फीट का हो जाता है, और 9 खड़े कॉलम आ रहे हैं तो 18 में और 9 का मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों ये हो जाता है एक सौ बासठ फीट अपना ये कॉलम कॉलम हो जाते हैं 500 sqft में, ठीक है। अब दोस्तों देख लेते हैं प्लिंथ बीम कितना बन रहा है, टॉप बीम कितना बन रहा है। तो प्लिंथ बीम की बात करें तो दोस्तों अपना 500 sqft में लगभग 135 फीट प्लिंथ बीम बनेंगे, यानी कि जो नीचे का जो चौकड़ी हम भर रहे हैं पेड़ी लेवल पे 135 फीट बनेगा। टॉप बीम की बात करते हैं तो टॉप बीम में कहीं ना कहीं दोस्तों अपना सेम रहता है, यानी कि 135 फीट ही रहता है। लेकिन दोस्तों इसमें होता क्या है, जिस ओर दरवाज़ा होता है, खिड़की होता है या फिर अपना रास्ता होता है, मेन रास्ता, उस ओर दोस्तों हम 3-3 फीट का छज्जा भी निकालते हैं, ठीक है। तो वो हम इसमें स्टार्ट कर लेते हैं, जैसे कि 3, 6 और 9।
तो ये हो जाता है दोस्तों एक सौ चौवालीस फीट अपने टॉप बीम बन जाते हैं, यानी दोस्तों अपने जो प्लिथ बीम बन रहे हैं उससे नौ फीट एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो इस हिसाब से दोस्तों बात करेंगे आगे फाउंडेशन का, यानी कि जो ये कॉलम खड़ा कर रहे हैं, नीचे का जो बेस तैयार कर रहे हैं ये वाला, ये कितना हो रहा है। तो दोस्तों अगर नॉर्मली बात करें तो इसका साइज़ हम रखते हैं तीन बाय तीन का, ठीक है, जो कि स्क्वायर फीट में अगर कन्वर्ट करें तो नौ स्क्वायर फीट अपना होता है, ठीक है। तो एक कॉलम के नीचे का जो एक फाउंडेशन का वर्क हम तैयार कर रहे हैं वो हो रहा है दोस्तों नौ स्क्वायर फीट। और चूँकि दोस्तों अपने को नौ खड़े कॉलम आ रहे हैं तो नौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाता है दोस्तों इक्यासी स्क्वायर फीट अपना, ये अपना हो जाता है फाउंडेशन का वर्क अपने 500 स्क्वायर फीट में, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं स्लैब यानी छत का। जैसे कि हम frame structure बना रहे हैं तो ऊपर का जो हम छत का काम करवा रहे हैं तो वो कितना बनेगा वो भी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि अगर 500 स्क्वायर फीट का अगर हम frame structure बना रहे हैं और तीन तीन फीट का छज्जा हम निकाल रहे हैं, ठीक है। इसके बाद अगर frame structure हम ऊपर छत अगर जोड़ें तो लगभग ये अपना छत बनेगा दोस्तों वह 560 स्क्वायर फीट दोस्तों अपना छत बनेगा, तीन फीट जो हम छज्जा निकाल रहे हैं, गैलरी निकाल रहे हैं उस हिसाब से, ठीक है। तो ये दोस्तों इतना वर्क अपना हो रहा है 500 स्क्वायर फीट में। एक बार हम इसको जोड़ लेते हैं तो दोस्तों जैसे कॉलम, प्लिथ बीम और टॉप बीम जोड़ें तो ये हो जाता है दोस्तों इसमें 441 फीट अपना ये हो जाता है, प्लस फाउंडेशन और स्लैब का दोस्तों हम एक जोड़ लेते हैं क्योंकि दोस्तों इसका जो वर्क होता है कहीं ना कहीं सेम रहता है। तो ये हो जाता है दोस्तों अपना छः सौ इकतालीस स्क्वायर फीट दोस्तों स्लैब प्लस फाउंडेशन का वर्क हो जाता है, ठीक है। चार सौ इकतालीस फीट अपना कॉलम भी बन रहा है पाँच सौ स्क्वायर फीट के frame structure में, और छः सौ इकतालीस का दोस्तों अपना स्लैब प्लस फाउंडेशन का वर्क हो रहा है, ठीक है। अब दोस्तों देख लेते हैं सर्वप्रथम हम इसमें स्टील यानी कि सरिया, ठीक है। और सरिया में अगर बात करें तो एक कॉलम हो या फिर बीम हो, जिसमें दोस्तों हम छः नग सरिया लगाते हैं। जैसे कि दोस्तों हम समझे इसको, ये अपना एक कॉलम बना हुआ है या फिर बीम बना हुआ है, जिसमें दोस्तों एक सरिया हम यहाँ लगाते हैं, एक छड़ एक यहाँ लगाते हैं, एक यहाँ लगाते हैं और एक यहाँ लगाते हैं, और दो हम ऊपर लगाते हैं टॉप में, ठीक है। मतलब बॉटम में लगाते हैं दोस्तों चार सरिये, टॉप में लगाते हैं हम दो सरिये, इस हिसाब से लगाते हैं। कोई यहाँ भी लगाता है, कोई यहाँ भी लगाता है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि चार सरिये हम यहाँ लगा रहे हैं बॉटम में, दो सरिये यहाँ लगा रहे हैं अपने टॉप में। तो बॉटम में जो सरिये हम लगा रहे हैं वो मैं आपको बताऊँगा बारह एम एम के चार नग, ठीक है, और दस एम एम के दो नग अपने टॉप में। दोस्तों यदि आप फुल जो छः सरिये मैंने इसमें चार बारह के दो दस के बताए हैं, यदि आप छः बारह एम के लगाना चाहते हैं तो भी आपको बताऊंगा कि बारह एम का कितना लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों देख लेते हैं बारह एम का चार नग के हिसाब से दोस्तों आपको इसमें चार क्विंटल चालीस किलोग्राम सरिया लगेगा, ठीक है। और दस एम का दो नग के हिसाब से दो दोस्तों इसमें आपको एक क्विंटल साठ किलोग्राम सरिया लगेगा, ठीक है। और दोस्तों यदि आप छः नग बारह एम के लगाना चाहते हैं तो इसमें आपको दो क्विंटल बीस किलोग्राम एक्स्ट्रा जोड़ के चल सकते हैं, ये दो नग का हिसाब है, ठीक है। तो छः नग के हिसाब से मतलब कि छः क्विंटल साठ किलोग्राम दोस्तों आपके सरिया लग रहा है बारह एम एम का, ठीक है। ये तो हो जाता है अपना सरिये का जो हम लगा रहे हैं छड़ एक दो तीन चार पाँच छः छड़ का। अब दोस्तों देख लेते हैं रिंग का।
जो हम रिंग लगाते हैं, आठ एम का रिंग लगाते हैं। और जो रिंग का साइज़ की मैं बात करूँ तो छः दस का रिंग का साइज़ हम रखते हैं, जिससे कि दोस्तों अपना आठ बारह का कॉलम बीम बनता है। यानी कि दोस्तों दो फेस रहती हैं अपनी आठ इंची और दो फेस रहती है दोस्तों अपनी बारह इंची। इस हिसाब से दोस्तों अपना पिलर और अपना बीम हम डलवाते हैं। तो छः दस की रिंग की स्थिति में दोस्तों आपके जो रिंग का sariya lagega वो लगेगा दो क्विंटल बीस किलोग्राम। और दोस्तों बहुत सी जगह होता क्या है कि जो टॉप में अपने हाइट पे जो बीम डालते हैं, जिसमें दोस्तों छः चौदह की रिंग लगाते हैं बहुत से ठेकेदार मिस्त्री, तो इस स्थिति में दोस्तों आपके साठ किलो दोस्तों sariya एक्स्ट्रा लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों एक बार इसको जोड़ लेते हैं। तो दोस्तों इसमें बारह एम का जो sariya लग रहा है वो लगेगा इसमें आपका चार क्विंटल चालीस किलोग्राम। दोस्तों इसमें मैंने ये चार नग के हिसाब से sariya जोड़ा है, ये एक्स्ट्रा है, आप चाहे तो जोड़ भी सकते हैं। मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फुल ही कॉलम बीम में बारह एम का sariya यूज़ करें, ठीक है। तो चार क्विंटल चालीस किलोग्राम दोस्तों बारह एम का sariya आपके लग रहा है चार नग के हिसाब से, ठीक है। और दस एम का sariya जैसे कि दो नग का हिसाब से तो एक क्विंटल साठ किलोग्राम ये लग रहा है, प्लस छत का भी हम इसमें दस एम का यूज़ करते हैं ज़्यादातर, तो दस का इसका ऐड कर लेते हैं दस एम का। तो ये हो जाता है दोस्तों छः क्विंटल चालीस किलोग्राम अपने कॉलम बीम प्लस छत के सहित। और रिंग का sariya आठ एम का जैसे कि हम लगा रहे हैं, तो रिंग का sariya दोस्तों मैं इसमें लगा रहा हूँ दो क्विंटल बीस किलोग्राम। ये एक्स्ट्रा है, आप चाहे तो जोड़ भी सकते हैं, ठीक है। तो दो बीस ये हो जाता है। सभी अगर हम जोड़ते हैं तो ये हो जाता है दोस्तों तेरह क्विंटल, यानी कि तेरह सौ के जी। और आज के भाव के हिसाब से गुणा करें जो कि चल रहा है दोस्तों पैंसठ का, तो दोस्तों आपके जो 500 sqft का frame structure बना रहे हैं तो लगभग इसमें जो sariya लग रहा है तेरह क्विंटल लग रहा है। और पैंसठ के भाव से गुणा करें तो चौरासी हज़ार पाँच सौ रुपये का दोस्तों आपके इसमें sariya sariya का खर्चा आने वाला है। अब ये तो हो जाता है दोस्तों अपना sariya। अब दोस्तों हम देख लेते हैं सैंड, एग्रीगेट, सीमेंट और लेबर मिस्त्री का। सैंड की बात करें यानी बालू रेत का तो 450 क्यूबिक फीट दोस्तों आपके सैंड लगेगा। ट्रॉली की बात करें तो पाँच से छः ट्रॉली आप इसको मान के चल सकते हैं, ये ट्रॉली के साइज़ पर निर्भर करता है दोस्तों। एग्रीगेट यानी गिट्टी की बात करें तो ये भी आपको सेम क्वांटिटी रहेगी, यानी कि 450 क्यूबिक फीट ही। और ट्रॉली भी दोस्तों पाँच से छः ट्रॉली लगभग, ठीक है। और सीमेंट की बात करें तो लगभग आपको इसमें 100 बैग सीमेंट लग जाएंगे, ठीक है। और इसका खर्चा जोड़ते हैं पैसे में कन्वर्ट करके। और स्टील सहित तो लगभग दोस्तों आपके समझ लिए या समझ लीजिए एक लाख चौहत्तर हज़ार दोस्तों आपके इसमें मटेरियल मटेरियल खर्चा आने वाला है 500 sqft के frame structure में मटेरियल मटेरियल का। अब दोस्तों देख लेते हैं लेबर मिस्त्री का भी। तो लेबर मिस्त्री का खर्चा आ रहा है दोस्तों अभी जो चल रहा है दोस्तों रेट छत नाप से ले रहे हैं सौ रुपये से लेकर सवा सौ रुपये तक का खर्चा लेते हैं। तो सौ से इसका गुणा करें तो पाँच सौ sqft अपना frame structure है, तो पाँच सौ मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों सौ से तो ये हो जाता है दोस्तों पचास हज़ार रुपये का इसमें अपना लेबर मिस्त्री का खर्चा आ जाता है। अगर पचास पचास हज़ार इसमें ऐड करें तो यूँ समझ के चलिए आपकी दो लाख चौबीस हज़ार रुपये का माल मसाले सहित अपना ठेकेदार मिस्त्री का खर्चा आने वाला है 500 sqft के frame structure में, ठीक है। दोस्तों यदि आपका वीडियो में जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।